आज हम करेंगे F block elements. F block elements आप देखोगे कि ये एक कौन से चैप्टर का पार्ट है। तो ये हमारे चैप्टर का पार्ट है प्लस टू Chemistry का, ठीक है। प्लस टू Chemistry का ही है ये हमारे पास चैप्टर है। उसमें हम d block के एलिमेंट्स ऑलरेडी पढ़ पढ़ चुके हैं और उनके प्रॉपर्टीज़ वगैरह कर लिए है हमने, ठीक है। तो आगे हम करेंगे f block elements. तो f block elements कौन से होते हैं इसका देख लेते हैं कि पेनल्टीमेट शेल इसमें एन माइनस वन d होगा, ठीक है। और प्री पेनल्टीमेट मतलब कि जिसे एंटी पेनल्टीमेट शेल भी बोला है वो एन माइनस टू एफ होगा, ठीक है। तो इनको हम बोलते हैं इनर ट्रांजिशंस एलिमेंट, इनको हम इनर ट्रांजिशंस एलिमेंट भी बोल देते हैं, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन है इसके दोनों शेल्स में होते हैं, ठीक है, किस किस में, d में भी और एफ में भी, ठीक है। और इसकी दो सीरीज़ है हमारे पास, एफ की हमारे पास दो सीरीज़ हैं। तो उनमें से जो पहली सीरीज़ है उसको हम लैंथेनॉइड बोलते हैं और दूसरी सीरीज़ को हम एक्टिनॉइड या एक्टिनाइड्स भी, भी बोल देते हैं। तो दूसरी वाली सीरीज़ जो हमारे पास रेडियो एक्टिव है इसको हम स्टडी नहीं कर रहे हैं। जो इसकी मेन सीरीज़ है हमारे पास वो लैंथेनॉइड ही है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपको बता दूं कि अल्टीमेट एंड पेनल्टीमेट में क्या फ़र्क होता है। मान लो कि ये सेंटर में न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के ये उसके अराउंड शेल्स हैं, ठीक है। तो ये वाले जो शेल्स हैं हमारे पास, मान लो कि ये सबसे बाहर वाला शेल है, तो ये उसके अंदर वाला शेल है, फिर ये अंदर वाला शेल है। तो इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ इस शेल की, ये वाला, तो इसे मैं बोलूँगा एंटी पेनल्टीमेट शेल, ठीक है, एंटी पेनल्टीमेट शेल, ठीक है, एंटी पेनल्टीमेट शेल। और उससे पहले वाला जो होगा उसे मैं बोलूँगा पेनल्टीमेट शेल, सेकंड लास्ट वाला होता है पेनल्टीमेट शेल बोलूँगा इसे, ठीक है। तो जो लास्ट वाला है उसे अल्टीमेट शेल भी बोला जाता है। सो इस तरीके से जो इसका जो एन माइनस टू है वो हमारा होता है एफ वाला, इसका एफ है, और एन माइनस वन जो होता है हमारे पास वो d होता है, और सबसे बाहर वाला जो एन है हमारे पास वो एस होता है, ठीक है। सो ये इसके इस तरीके से इनकी कॉन्फ़िगरेशन है, लेकिन जो फिलिंग होती है वो एफ में होती है। सो एफ, f block में, सो इसके एंटी पेनल्टीमेट शेल में जो फिलिंग होती है, ठीक है। तो बाकी की आउटर मोस्ट शेल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वही रहती है, लेकिन d में ज़ीरो या एक इलेक्ट्रॉन इसमें रहता है। सो हम आगे इसकी देख लेते हैं कि क्या है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस।
सो नेक्स्ट देख लें तो लैंथानॉइड सीरीज़ में देखिए जाए कौन कौन से एलिमेंट आ जाते हैं हमारे पास। लैंथानॉइड सीरीज़ में सबसे पहला जो एलिमेंट आता है लैंथानम, जिसका एटॉमिक नंबर 57 है, ठीक है। और कहाँ तक है जी? लुटीशियम तक है। लुटीशियम का कितना है हमारे पास? 71 है। तो ये 14 एलिमेंट है, ये टोटल हमारे पास 14 एलिमेंट्स है जिन्हें हम लैंथानाइड सीरीज़ बोलते हैं। So this is the first series of F block elements, this is the first series of, of F block elements की फर्स्ट सीरीज़ है, ठीक है, f block की। सो, इसमें जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखी जाए तो एफ में एक से लेकर चौदह, फोर एफ, इसमें मेनली कौन सा यूज़ होगा? फोर एफ। लैंथानॉइड के केस में फोर एफ जो मेनली यूज़ होगा, जिसमें इलेक्ट्रॉन फिलिंग होगी एक से लेकर चौदह तक। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें चौदह इलेक्ट्रॉन, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। और d है जो उसमें जहाँ तो फिर कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, जहाँ फिर उसमें एक इलेक्ट्रॉन होगा। जो सबसे बाहर वाला शेल है जिसे हम अल्टीमेट शेल बोलते हैं, वो उसमें एस में दो इलेक्ट्रॉन पड़े होंगे, ठीक है। तो ये इसकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है हमारे पास f block एलिमेंट के लैंथानॉइड की। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं स्टूडेंट्स, ये इसकी पोजीशन देख ले लैंथानॉइड की। तो लैंथानॉइड की पोजीशन में आपको पता चल जाएगा कि इसकी पोजीशन कहाँ है। सो ये तो this is a first series, ठीक है, और ये हमारे पास सेकंड सीरीज़। अगर फर्स्ट सीरीज़ की बात की जाए तो ये हमारे पास सिक्स्थ जो होता है पीरियड इसमें ही आता है। तो सेवन्थ में जो एक्टिनॉइड है हमारा जो वो सेवन्थ में आता है। सो लैंथानॉइड जो है वो सिक्स्थ पीरियड में और एक्टिनाइड जो है वो सेवन्थ पीरियड में आ जाते हैं। सो यह टोटल फोर्टीन एलिमेंट है, ये मैंने पहले ही बताया है आपको। सो इसकी सेम नंबर ऑफ वैलेंसी कितनी रहेगी? इसकी वैलेंसी जितने d में इलेक्ट्रॉन है मैक्सिमम एक है और एस में मैक्सिमम दो है, मतलब कि इसकी ये इलेक्ट वैलेंसी रहेगी, ठीक है। सो नेक्स्ट हम देख लेते हैं <clears throat> हमारे पास जो नेक्स्ट आता है। सो लैंथेनॉइड के बाद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और लैंथेनॉइड की अलग अलग की, जैसे हम ऑब्जर्व हम कहते हैं कि ऐसी होगी लेकिन वैसा नहीं होता। सो जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं एक्सपेक्टेड है तो हमारी लुटेशियम तक एफ जो फोर्टीन हो जाएँगे, लेकिन ये तो हमारी एक्सपेक्टेड है, लेकिन this is not in the case, this is not the true case. तो ट्रू केस क्या है वो मैं आपको अभी आगे की स्लाइड में बता देता हूँ। तो ऐसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं है जैसा कि हम सोच रहे हैं कि based on the Aufbau principle के बेस्ड होगी, तो ऐसी इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं पाई जाती है। सो इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होगी। सो देखें हम कैसे करके इसमें डिफरेंट है। ये देखो कि सभी के एंड में सिक्स एस में दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये अल्टीमेट शेल है, सभी के दो दो इलेक्ट्रॉन पड़े हुए हैं। तो अगर देखें ये टर्बियम की, ठीक है, ये टर्बियम की देखें तो एफ फोर्टीन है हमारे पास, तो यूरोपियम की देखें तो एफ सेवन है, ठीक है, फोर F seven. तो इसकी यटरबियम की देखें तो 4f14 है हमारे पास, ठीक है। और अगर सीरियम की बात करें तो सीरियम में हमारे पास 4f1 है, 4f1 electronic configuration है, ठीक है। तो ये मेन मेन जो एलिमेंट है जो मैंने आपको बताए हैं कि किस किस में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो सकते हैं, ये इसकी आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हैं, ठीक है। सो oxidation State देख लें, oxidation State किसके ऊपर डिपेंड करती है, जितने इलेक्ट्रॉन d में है और जितने इलेक्ट्रॉन इसके s में है। आपने 6s में देखा कि हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, 6s में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और एक जो है 5d में प्रेजेंट है और जो बाकी के 4f में प्रेजेंट है, ठीक है। तो जो पहले निकलेंगे वो 6s से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और एक जो हमारा है वो 5d से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इसलिए मोस्ट ऑफ द एलिमेंट्स जो है इसके उसकी प्लस थ्री oxidation State होती है। सो आपका मोस्टली देख सकते हो कि कितने यहाँ plus three oxidation State show कर रहे हैं, लेकिन एन d है जो वो ही बस ऐसा एलिमेंट है जो प्लस टू और, अ, मेनली हमारे पास plus two, plus three, plus three oxidation State show करते हैं। और सीरियम की बात करें, पी आर, टी बी और डी वाई की बात करें तो हमारे पास प्लस फोर भी oxidation State show कर देता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इसके plus three oxidation State is lanthanoid को, lanthanoid को एल एन करके लिखा जाता है, ठीक है। तो इसकी मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन जो स्टेबल oxidation State है वो प्लस थ्री लगेगी, लेकिन मिनिमम प्लस टू और मैक्सिमम प्लस टू, अ, प्लस फोर जो है oxidation State ये शो कर सकते हैं। सो नेक्स्ट lanthanoid contraction के बारे में आपने सुना है पहले भी, तो जो मैंने पहले पुरानी वीडियोस बनाई है उसमें बताया है lanthanoid contraction क्या होगा कि जो हमारे पास एटॉमिक नंबर है, जो एटॉमिक, अ, नंबर है वो बढ़ने से जो atomic size and ionic size वो है क्या हो रहा है, gradually decrease in atomic and ionic size with increase in their atomic number. So gradual decrease in their atomic and ionic sizes of lanthanoids with increase in atomic number called lanthanoid contraction. So कारण क्या है, जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ता है तो न्यूक्लियस का चार्ज भी बढ़ जाता है। सो उससे एक तो ये पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि एटॉमिक नंबर बढ़ने से दूसरी चीज़ें डिक्रीज़ करती हैं, ठीक है। एटॉमिक नंबर बढ़ने से आयनिक रेडियाई जो है एटॉमिक रेडियाई डिक्रीज़ करते हैं। कारण क्या है, हमारे पास स्क्रीनिंग इफेक्ट जो है वो, वो कम होता जाता है। स्क्रीनिंग इफेक्ट जो है वो कम होता जाता है। स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या है कि जो इनर इलेक्ट्रॉन होते हैं न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट शेल के जो इलेक्ट्रॉन है उनके बीच में भी हमारे पास शेल है, वो वाले क्या करते हैं, स्क्रीन करते हैं ताकि न्यूक्लियस का इफेक्ट जो है, आ, वो आउटर मोस्ट शेल के ऊपर कैसे पड़ता है। सो, इसको थोड़ा समझाने के लिए मैं आपको बताऊंगा। तो मान लो कि ये हमारे पास न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के भी बीच में हमारे पास और भी जो है ये शेल्स आ गए, ठीक है। तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है, मान लो कि ये सबसे बाहर वाला शेल है, इसमें है, ठीक है। मान लो कि ये सिक्स है, ये 6s है, तो ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस और 6s के ये बीच में दो जो और हमारे पास शेल्स हैं, these are not causing the proper, so attraction between the nucleus and outermost shell is greater, so these are having the poor shielded, these are poor shielding, they are poor shielding. So poor shielding होने के कारण कि इन, इन दोनों में से जो इलेक्ट्रॉन होंगे दोनों में वो अच्छी तरह से जो शील्ड नहीं करेंगे, इसलिए जो, अ, सिक्स एक्स एस वाले इलेक्ट्रॉन है, जहाँ इसके बाहर वाला कोई इलेक्ट्रॉन, अ, जो प्रेजेंट होगा इसमें, जो आउटर मोस्ट शेल में होंगे, जहाँ फिर इसके एफ में होंगे, d में हो सकते हैं, जहाँ इसके 6s में प्रेजेंट हो सकते हैं, उनको न्यूक्लियस अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, क्योंकि जो बीच वाले हैं, जो, अ, जो बीच वाले, अ, इसके इंटरवीनिंग बोल सकते हैं, इंटरवीनिंग, अ, शेल्स हैं जो, वो पुअर शील्डिंग है, उनके वो शील्डिंग का इफेक्ट इतना नहीं कर रहे हैं। सो न्यूक्लियस का जो आउटर मोस्ट शेल के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट बना रहेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। सो नेक्स्ट देख लेते हैं हमारे पास effect of the lanthanoid contraction. Effect क्या होता है इसका कि जितना साइज़ कटायन का ज़्यादा होगा, कटायन मतलब कि हमारे पास जैसे कि <clears throat> हमारे पास एल एन थ्री पॉजिटिव है, ये भी कटायन है हमारे पास, सो cerium C E, C E four positive भी हो सकता है हमारे पास, ठीक है। सो इस तरीके से जिस जैसे जैसे साइज़ जो है कटायन का ज़्यादा बड़ा होगा, tendency to such hydroxide to dissociate and stronger will be the base, उनका बेस जो है स्ट्रॉन्ग होगा। अगर मैं बात करूँ एल एन का साइज़ जो है वो, अ, एल एन थ्री पॉजिटिव का साइज़ जो है वो सी ई फोर पॉजिटिव से जो है वो बड़ा है, तो इसलिए इसका हाइड्रोक्साइड जो है वो that will be a strong base, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होगा, क्योंकि इसमें से जो ओ एच है वो जो जल्दी रिलीज हो जाएगा, it will release the O H so easily. So next देखें इसका और क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। So effect of lanthanoid contraction ionic radius के ऊपर भी पड़ता है। तो पोस्ट आयनिक लैंथेनॉइड, lanthanoids क्या होते हैं कि लैंथेनॉइड के बाद वाले एलिमेंट्स। सो लैंथेनॉइड के बाद वाले एलिमेंट्स हैं वो lanthanoids को ही फॉलो करते हैं, ठीक है। तो उनका जो ionic radii of elements have the, uh, ionic radii of element having the following the lanthanum, जो लैंथेनम के बगैर हफनियम आ गया, टी ए आ गया, टंगस्टन आ गया, they are similar to that of the elements of the previous period. जो पहले वाला उससे पीरियड होगा उससे ही, उसके जैसे ही इसमें होंगे। There is a normal increase from scandium to yttrium and L A तक, ठीक है। ये जो नॉर्मल इंक्रीज शुरू कर देते हैं, लेकिन इससे पहले वाले जो है वो लैंथेनॉइड कंट्रैक्शन के कारण जो है साइज डिक्रीज होता है। <clears throat> सो नेक्स्ट देखें और क्या इफेक्ट है। तो केमिकल प्रॉपर्टी के ऊपर आ जाते हैं। केमिकल प्रॉपर्टी मतलब कि lanthanoids जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेंगे तो L N two O three ऐसे बनाएंगे ये ऑक्साइड। अगर एसिड के साथ लैंथेनाइड एक्ट करेंगे तो they will release the hydrogen gas H two, ठीक है। अगर वो हेलोजन के साथ रिएक्ट करेंगे, हेलोजन मतलब कि एक्स, तो कैसे बनाएंगे L N X three, L N X three. For example हमारे पास L N C L three बन गया, ठीक है, लैंथेनॉइड। अगर वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे लैंथेनॉइड तो they will form the hydroxide, they will form the hydroxide and production of H two gas. तो इसी तरीके से अगर कार्बन के साथ रिएक्ट करेंगे तो एल एन सी टू जैसे कंपाउंड बनाएंगे। नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करके एल एन एन जो उसके साथ लग जाएगा और सल्फर के साथ L N two S three ऐसे कंपाउंड बना देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। सो नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें यूजेस। तो लैंथेनॉइड के यूजेस क्या है, जैसे कि लैंथेनम को हम रेयर अर्थ एलिमेंट भी बोला जाता है, इसको कैमरा एंड लेंसेज में यूज़ किया जाता है, ये यूरेनियम मिनरल में भी पाया जाता है। सो नेक्स्ट देखें इसका यूज़ क्या है। यूज़ इन द मैचस्टिक्स, जो हमारे पास, अ, लाइटर होते हैं, लाइटर में भी इनका sparking material, as a sparking material, sparking light के तौर पे यूज़ किया जाता है सीरियम को। So it is useful there. So next इसका यूज़ देखें तो इसका एरोप्लेन के पार्ट्स बनाने में भी यूज़ होता है, क्योंकि बहुत हार्ड ये होते हैं। प्रेस, प्रेसोडाइमियम, जो प्रेसोडाइमियम है हमारे पास, वो बहुत ही लाइट एंड स्ट्रॉन्ग होता है, लाइट एंड स्ट्रॉन्ग होता है, इसीलिए इसको लाइट क्यों चाहिए, क्योंकि हवा में उड़ना है, तो स्ट्रॉन्ग क्यों चाहिए, क्योंकि हवा का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। तो ऐसा मटेरियल चाहिए जहाज़ों में जो लाइट भी हो और स्ट्रॉन्ग भी हो। तो प्रेसोडाइमियम एक तरीके का ऐसा मटेरियल है जो लैंथेनॉइड सीरीज़ में आता है, तो इसको वहाँ यूज़ किया जाता है एरोप्लेन के पार्ट्स बनाने के लिए। सो नेक्स्ट हम देखें कि इसका एग्रीकल्चर में भी बहुत यूजेस हैं। So uses of lanthanum is production of the magnets. तो मैग्नेट जैसे कि हमारे लाउड स्पीकर्स में मैग्नेट लगे होते हैं, उनको बनाने में भी ये काम आते हैं। तो यूरोपियम जो है हमारे वाइट, वाइट ट्यूब्स जो होती हैं, वाइट बल्ब होते हैं, उसमें यूज़ किया जाता है। इसको एज अ गैस के तौर पे, अ, भरा जाता है और ग्लास बनाने में, में भी काम आता है। और इसको, अ, ये फिलिंग जो की गई है वाइट बल्ब में, ये यूरोपियम की ही है, ठीक है। सो यूरोपियम जो है एलईडी स्क्रीन में ब्लू ग्रीन रेड लाइट्स को प्रोडक्शन के लिए blue green and white radiance, radiations को कंप्यूटर मॉनिटर में बनाने के लिए टेलीविज़न स्क्रीन में यूज़ किया जाता है। So it is a use in energy efficient light bulbs में भी इसको यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, due to their, uh, properties. So thank you very much, thank you very much for, uh, watching the videos. Keep watching my channel Chemistry Crush. Thank you.